अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में कुछ बड़ी अपडेट शेयर करूंगा, vfs से ही जुड़ा हुआ, सऊदी अरब का वीज़ा स्टैंपिंग से जुड़ा हुआ। देखिए, मैं जो वीडियो बनाता हूँ ना, उसमें इंफॉर्मेशन के साथ-साथ मैं आप लोगों को सॉल्यूशन देने का भी कोशिश करता हूँ। तो इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊँगा, ये जो vfs का अपॉइंटमेंट को लेके प्रॉब्लम आ रही लोगों को, लेट मिल रहा है, उससे कैसे आप निकल सकते हो, इसका भी एक सॉल्यूशन है। और I am sure अभी तक किसी ने भी यूट्यूब में ये बात आपको नहीं बताया होगा वीडियो बना करके। रोज़ मैं 15-20 फैमिली का अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अभी तक इतना तो एक्सपीरियंस हो गया है कि प्रॉब्लम से कैसे निकलना है vfs का। देखो, पहले मैं वही बता दे रहा हूँ, उसके बाद आगे बात करेंगे। आ, वर्क वीज़ा, वर्क वीज़ा से रिलेटेड भी एक अपडेट है। वर्क वीज़ा जो है बकरीद के बाद vfs के थ्रू स्टैम्प होगा। बहरहाल ये एक नोटिस आया है सऊदी कॉन्सुलेट की तरफ से। Notice to all recruiting agents, the Consulate General of Saudi Arabia hereby informs you that the decision of implementing biometric enrollment for employment visa applicants at VFS centers is postponed until Eid ul Adha. चलो, आप लोग को पता होगा ईद का, हज का समय सऊदी कॉन्सुलेट या फिर सऊदी जावाज़ात या मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स, जितना भी इदारा है सऊदी अरब का, कितना बिजी रहता है। तो बहरहाल बकरीद तक फ़िलहाल ये पोस्टपोन कर दिया गया ये रूल को कि वर्क वीज़ा भी अब vfs से होगा, क्योंकि 29 मई से होना था, इसका भी मैंने अपडेट शेयर किया था। तो ये गुड न्यूज़ है उन लोगों के लिए जो वर्क वीज़ा में सऊदी अरब आएंगे, जिनका वीज़ा स्टंपिंग होना है। ये क्लियर हो गया, इस पर ज़्यादा बात नहीं करेंगे, बाकी बातें दूसरी वीडियो में करेंगे। आ, अब मैं बता रहा हूँ, जो फैमिली विजिट वीज़ा पे अपना फैमिली को बुलाना चाह रहे हैं, अपॉइंटमेंट बहुत लेट मिल रहा होगा, आप लोग देख रहे होंगे दिल्ली, मुंबई, हैदराबाद, शेड्यूल बहुत लंबा है, कैसे इससे निपटना है? सिंपल मेरा भाई, जब आप वीज़ा अप्लाई करोगे उस समय एक रिक्वेस्ट नंबर आता है, आता है ना, उसके बाद आप चैम्बर करते हो, चैम्बर के बाद वीज़ा अप्रूव होके आता है वीज़ा डॉक्यूमेंट, राइट। और अभी जितने भी लोग vfs का अपॉइंटमेंट बुक कर रहे हैं वीज़ा डॉक्यूमेंट से कर रहे हैं, वहाँ पे ऑप्शन है मेरे भाई, आप रिक्वेस्ट नंबर से भी कर सकते हो। वीज़ा एप्लीकेशन का जो रिक्वेस्ट नंबर है वो डिटेल डाल के भी vfs का अपॉइंटमेंट शेड्यूल कर सकते हो। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ, मान लो आज कोई बंदा अपना फैमिली विजिट वीज़ा अप्लाई कर रहा, रिक्वेस्ट नंबर आ गया, उसी रिक्वेस्ट नंबर से आप vfs का अपॉइंटमेंट ले लो। एक महीना हाथ में रखो टाइम। लोगों का कई बार जल्दी भी हो जाता है, कई बार लेट भी होता है वीज़ा अप्रूव होने में, ठीक है। अगर नहीं समझ में आ रहा, मैं एकदम सिंपल तरीके से बता रहा हूँ। एग्जाम्पल पे आज मैंने अपना फैमिली मेम्बर का वीज़ा अप्लाई किया, अब मैं अपना कंपनी का कफील को दूंगा चैम्बर करने के लिए। जैसे वो चैम्बर करेगा उसके बाद वो अप्रूव होगा या तो रिजेक्ट होगा। अगर सब कुछ सही है तो वो अप्रूव ही होगा, रिजेक्ट होने का कोई चांस नहीं है। अगर रिजेक्ट भी हो जाता है तो vfs का अपॉइंटमेंट बुक करने में थोड़ी पैसा लगता है, वो तो फ्री में होता है ना। तो मैं vfs का अपॉइंटमेंट एक महीना बाद का शेड्यूल करके रख सकता हूँ।
मान लीजिए मेरा वीज़ा जल्दी अप्रूव हो गया, एक महीना भी टाइम नहीं लगा, पंद्रह दिन में सब कुछ हो गया, तो आप रीशेड्यूल भी कर सकते हो अपने अपॉइंटमेंट को, ये भी आपके पास ऑप्शन है। तो उम्मीद करूंगा ये जो ट्रिक मैंने बताया ये आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होगा, और ऐसा करके रखो आप लोग। मैं खुद भी vfs का सर्विस दे रहा हूँ, अगर आप में से किसी को चाहिए हमारा सर्विस आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। अब दूसरी बात मैं बता रहा हूँ, लोग क्या गलती कर रहे हैं। दिल्ली मुंबई जो लोग दूर से बिलोंग करते हैं ना, वो लोग क्या कर रहे हैं, अपना फैमिली को पहले ही ट्रेन का टिकट ले रहे हैं, एजेंट लोग को पैसा ज़्यादा दे के, और बाद में उनको अपॉइंटमेंट का वो डेट नहीं मिल रहा, बेकार हो गया आपका टिकट का पैसा गया। एक फैमिली मेम्बर से मेरी बात हो रही थी, पाँच पाँच हज़ार करके तीन लोगों को उन्होंने टिकट बुक करा था ट्रेन का मुंबई के लिए, पंद्रह हज़ार गया और vfs का अपॉइंटमेंट ही नहीं मिला वो डेट में। क्या फ़ायदा अपॉइंटमेंट नहीं मिला इतना पैसा लगा के। तो आप लोग अपॉइंटमेंट पहले लो मेरे भाई, अपॉइंटमेंट पहले लो, टिकट वगैरह बाद में लो। और जो लोग करीब में हो, बिना अपॉइंटमेंट नहीं भी मिल रहा है, बिना अपॉइंटमेंट का भी जाके आप ट्राई करो, ठीक है। हालांकि वो लोग घुसने नहीं दे रहे, किस्मत अच्छा रहा तभी होगा, नहीं तो नहीं होगा। चलो ये क्लियर हो गया। एक और चीज़, vfs का बहुत सारे लोगों के पास जो है मोबाइल का एप्लीकेशन है, मोबाइल एप्लीकेशन में वो लोग vfs का एप्लीकेशन से खोल रहे हैं, तो वो जो है पूरा अपडेटेड नहीं है, उसके भरोसे मत रहना आप लोग, गूगल में जाके चेक करना। उसके बाद और क्या, वीज़ा फ़ीस, वीज़ा फ़ीस किसी का कम दिखा रहा, किसी का ज़्यादा दिखा रहा, ये भी मेरे को मैसेज आ रहा है, तो इसमें कोई कंफ्यूज मत होइए आप लोग। मैंने ये सब पे सेपरेट वीडियो बना दिया है। vfs का एक प्लेलिस्ट ही है, कितना खर्चा है पूरा डिटेल में बताया है, वो वीडियो प्लीज़ आप लोग देख के जाना। एक एक करके मेरे पास इतना मैसेज आ रहा, अभी भी साढ़े तीन सौ से ज़्यादा लोगों का मैसेज पेंडिंग है, मैं नहीं देख पा रहा हूँ, तो प्लीज़ एक एक करके मैं नहीं रिस्पॉन्ड कर पा रहा हूँ, तो आप लोग देख लेना वीडियो को। ओके, और क्या अपडेट है, चेकलिस्ट, क्या क्या चीज़ लेके जाना है vfs सेंटर में। अभी तक मेरा वीडियो को दस हज़ार लोगों ने ही देखा है। क्या सिर्फ दस हज़ार लोग ही vfs सेंटर जा रहे हैं? मेरे ख्याल से लाखों लोग जा रहे हैं, लोग देख के नहीं जा रहे, इसलिए दिक्कत हो रही है, डॉक्यूमेंट का प्रॉब्लम हो रहा है। तो वो वीडियो सब देखिए आप लोग, जो मैंने वीडियो बनाया है ये सब आपके लिए ही है, आप लोगों को इससे हेल्प मिलेगा। तो बहरहाल इस वीडियो में इतना ही बात करना था आप लोगों के साथ में। उम्मीद करूंगा कम समय में जो इन्फॉर्मेशन आप लोगों को शेयर करनी थी वो मैंने कर दिया है। चैनल पर नए है सब्सक्राइब कर लीजिएगा और सपोर्ट भी कीजिएगा, शेयर भी कीजिए वीडियो को, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।